Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं क्लास सेवन का लास्ट चैप्टर, और चलिए चैप्टर नंबर सेवन स्टार्ट करते हैं। इसका क्वेश्चन नंबर वन है, भारत के मैदानी क्षेत्र को कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? भारत के मैदानी क्षेत्र को कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? भारत के मैदानी क्षेत्र कौन सा है? यमुना गंगा का जो विशाल मैदान है वो ही भारत का मुख्य जो मैदानी क्षेत्र है, है ना। और इनको किस भागों में वर्गीकृत किया जाता है? चार भागों में वर्गीकृत किया जाता है, भाबर, तराई, बांगर और खादर। भाबर, तराई, बांगर और खादर, इनमें अंतर क्या है? भाबर क्या है? हिमालय पर्वत के जो निचले क्षेत्र हैं, है ना, जहाँ कंकड़ पत्थर बहुत ज्यादा पाए जाते हैं, उनको उस, उस क्षेत्र को क्या कहते हैं? उस मैदानी क्षेत्र को कहा जाता है भाबर। और उसी के पास में जो नदियां जो भूमिगत हो जाती हैं, है ना, और जब नदियां भूमिगत हो जाती हैं तो निकट जो क्षेत्र होते हैं वो दलदली हो जाते हैं। तो जो निकट क्षेत्र, जो दलदली क्षेत्र है, उसे क्या कहा जाता है? उसे तराई प्रदेश कहा जाता है। उसे क्या कहा जाता है? तराई प्रदेश, ठीक है। और नदियों द्वारा बिछाई गई जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी है, जलोढ़ मिट्टी क्या होती है? नदियों द्वारा जो लाई गई मिट्टी होती है उसको क्या कहते हैं? जलोढ़ मिट्टी, एलुवियल सॉइल कहते हैं, है ना। तो नदियों द्वारा बिछाई गई जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी है उस क्षेत्र को क्या कहा जाता है? बांगर कहा जाता है। और नवीन जलोढ़ मिट्टी के मैदानों को क्या कहा जाता है? खादर कहा जाता है। नवीन जलोढ़ मिट्टी के मैदानों को क्या कहा जाता है? खादर। पुरानी जलोढ़ मिट्टी वाले क्या कहलाते हैं? बांगर। हिमालय के जो निचले क्षेत्र हैं, निचले मैदानी क्षेत्र हैं, उनको क्या कहा जाता है? भाबर, जिसमें कंकड़ पत्थर बहुत मात्रा में पाए जाते हैं। और नदियां भूमिगत हो जाने से निकट क्षेत्र जब दलदली हो जाते हैं तो उसको क्या कहते हैं? तराई क्षेत्र कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पॉपुलर का उपयोग किस हेतु बहुतायत किया जाता है? पॉपुलर का उपयोग किस हेतु बहुतायत किया जाता है? तो देखिए, जो पॉपुलर होता है वो एक वृक्ष है और इसका जो उपयोग होता है प्लाईवुड बनाने के काम आता है। जब हम यहाँ पे बात करें पॉपुलर की तो हमें पता होना चाहिए जो साल है, सेमल है, शीशम, बबूल, हल्दू, ये मुख्य वृक्ष हैं जो इन मैदानी क्षेत्रों में उगाए जाते हैं, है ना। और पॉपुलर वृक्ष की जो खेती है वो सामान्य तौर पे पेड़ के खेत के चारों ओर उगाए जाते हैं। जो चारों ओर जो दीवार होती है, मेड़ होती है, वहां पर ये वृक्ष उगाए जाते हैं। यहाँ पे आम, लीची, अमरूद के बाग भी उगाए जाते हैं, क्योंकि इन क्षेत्रों में जो कृषि और पशुपालन मुख्य आजीविका का साधन बना हुआ है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के मैदानी क्षेत्रों में सर्दियों में किसकी कृषि की जाती है? भारत के मैदानी क्षेत्रों में सर्दियों में किसकी कृषि की जाती है? तो किसकी कृषि की जाती है? गेहूँ, सरसों और बरसीम आदि। गेहूँ, सरसों तो आप सभी जानते हैं, लेकिन बरसीम क्या है? बरसीम एक प्रकार की घास है, है ना। और ये क्या करते हैं, मक्का और जो बरसीम है ये सामान्य तौर पर किसके लिए, जानवरों के चारे के तौर पर उगाया जाता है इसको, है ना। और जब हम बात करें मैदानी क्षेत्रों में शीतकाल में क्या होता है, पश्चिमी क्षेत्रों, वैसे तो सामान्य मैदानी क्षेत्रों में सामान्यतः वर्षा होती है, लेकिन शीतकाल में भी यहाँ पश्चिमी चक्रवातों से कभी-कभी वर्षा हो जाती है। सामान्य तौर पे वैसे वर्षा काल में ही होती है, लेकिन जब शीतकाल होता है उस वक्त भी कभी-कभी जो पश्चिमी चक्रवात है उनकी वजह से भी कई बार वर्षा हो जाती है यहाँ पे। यहाँ जब वर्षा ऋतु की बात करें तो वर्षा ऋतु में चावल, मक्का, बाजरा और उड़द, गन्ना आदि बोया जाता है और गन्ने की फसल उगाई जाती है, जिससे कि आपको पता है चीनी गुड़ बनाने के कारखाने चलते हैं इनसे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। यमुना गंगा के मैदानों में सामान्यतः वर्ष में कितनी बार कृषि की जाती है? यमुना गंगा के मैदानों में सामान्यतः वर्ष में कितनी बार कृषि की जाती है? तो देखिए तीन बार कृषि की जाती है हमारे यहाँ पे, और कृषि निर्भर अधिकांश क्षेत्र है ये, तो वर्ष भर यहाँ खेती की जाती है और यहाँ पानी की और अनुकूल परिस्थितियाँ होने की, उपजाऊ मिट्टी भी है, अनुकूल परिस्थितियाँ हैं, तो इस वजह से यहाँ सामान्यतः तीन बार साल में फसल की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यमुना गंगा के मैदानों में सामान्यतः किस प्रकार के उद्योग विकसित हैं? गंगा यमुना के मैदानों में सामान्यतः किस प्रकार के उद्योग विकसित हैं? तो किस प्रकार के उद्योग विकसित हैं? सूती वस्त्र, इंजीनियरिंग, कांच, गलीचा बनाने के कारखाने, चमड़े के उत्पाद बनाने के कारखाने, प्लास्टिक, रसायनों से संबंधित जो उद्योग हैं वो यहाँ पर विकसित हैं। जब यहाँ के मुख्य औद्योगिक क्षेत्रों की बात करें तो कानपुर, आगरा, अलीगढ़, मेरठ, मुरादाबाद, फिरोजाबाद, सहारनपुर, ये ऐसे मुख्य क्षेत्र हैं जहाँ पर सामान्य तौर पर काफी उद्योग विकसित हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के प्रायद्वीपीय भाग में पश्चिमी तटीय क्षेत्र कौन कौन से हैं? भारत के प्रायद्वीपीय भाग में पश्चिमी तटीय क्षेत्र कौन कौन से हैं? तो कौन कौन से हैं? काठियावाड़ तट, कोंकण तट, कन्नड़ तट और मालाबार तट। कौन कौन से तट हैं? काठियावाड़ तट, कोंकण तट, कन्नड़ तट और मालाबार तट। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन में है प्रायद्वीपीय भाग में पूर्वी तटीय मैदान में कौन कौन से क्षेत्र हैं? भारत भारत के प्रायद्वीपीय भाग में पूर्वी तटीय मैदान कौन कौन से हैं? तो कौन कौन से हैं? उत्तरी सरकार तट और कोरोमंडल तट। उत्तरी सरकार तट और कोरोमंडल तट। तो इसको हम एक डायग्राम से देखते हैं, एक मैप से देखते हैं। देखिए काठियावाड़ तट, कोंकण तट, कन्नड़ तट और मालाबार तट, ये कौन से हैं? ये पश्चिमी क्षेत्र के हैं। पश्चिमी प्रायद्वीपीय क्षेत्र कौन सा है? ये वाला जो क्षेत्र है प्रायद्वीपीय क्षेत्र क्यों? क्योंकि तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है, इसलिए इसको प्रायद्वीपीय क्षेत्र कहा जाता है। और यहाँ पर जो काठियावाड़ तट, कोंकण तट, कन्नड़ तट और मालाबार तट है, ये पश्चिमी क्षेत्र के तट हैं। कोरोमंडल तट और उत्तरी सरकार तट ये आपके पूर्वी क्षेत्र के तटीय क्षेत्र हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मालाबार तट कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है? मालाबार तट कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है? तो हम सभी जानते हैं गोवा से कन्याकुमारी तक कौन सा तट है? मालाबार तट। और जब हम इस चैप्टर में बात कर रहे हैं तो मालाबार तट के बारे में ही मुख्यतः बात करेंगे, है ना। मालाबार तट के बारे में जब हम बात करेंगे तो इसमें आपको पता होना चाहिए मालाबार तट जो गोवा से कन्याकुमारी तक फैला हुआ है ये करीबन सक्रिय पट्टी है 70 से 90 किलोमीटर, 70 से 90 किलोमीटर चौड़ी फैला हुआ तट है ये। और यहाँ पर इन मैदानों के पूर्वी क्षेत्र में पहाड़ी क्षेत्र हैं जो पश्चिमी घाट से जुड़े हुए हैं, है ना। इस मैदान के पूर्व में पहाड़ी क्षेत्र हैं जो पश्चिमी घाट तक से जुड़ा हुआ है। ये सक्रिय पट्टी करीबन जो मालाबार तट की है वो कितनी चौड़ी है, ये जो तटीय क्षेत्र है वो 70 से 90 किलोमीटर चौड़ा फैला हुआ है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व प्रसिद्ध वेम्बानाद लैगून किस तटीय मैदान क्षेत्र में स्थित है? विश्व प्रसिद्ध वेम्बानाद लैगून किस तटीय मैदानी क्षेत्र में स्थित है? तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि लैगून क्या होता है। लैगून होता है समुद्र तट पर निक्षेप से निर्मित खारे जल की झील। इसका अभिप्राय क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, समुद्र का पानी कई बार आगे तक आ जाता है तो जिससे क्या हो जाता है, झीलें बन जाती हैं, है ना। और जो खारे पानी की, खारे जल की झील बनेगी जब समुद्र के पानी से बन रही है तो, तो जो खारे पानी की जो झीलें हैं उनको हम क्या कहा जाता है, लैगून कहा जाता है। तो इस क्षेत्र में बहुत से लैगून पाए जाते हैं जिसमें से एक वेम्बानाड जो लैगून है वो बहुत प्रसिद्ध है। और ये कहाँ है, ये मालाबार तट के अंदर है, है ना। मालाबार तट के अंदर वेम्बाला, वेम्बानाड लैगून है जो वर्ल्ड फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मालाबार तट में सामान्यतः कितनी वार्षिक वर्षा होती है? मालाबार तट में सामान्यतः कितनी वार्षिक वर्षा होती है? तो देखिए यहाँ पर सामान्य से बहुत ज़्यादा वर्षा होती है, 250 से 400 किलोमीटर, वो 400 सेंटीमीटर, 250 सेंटीमीटर से 400 सेंटीमीटर तक की यहाँ वर्षा होती है। यहाँ का टेम्परेचर क्या होता है? यहाँ का टेम्परेचर सामान्य तौर पर सम रहता है, समान रहता है, 25 डिग्री से 30 डिग्री तक ही यहाँ पे टेम्परेचर रहता है। जलवायु यहाँ नम होती है क्योंकि समुद्र पास में होता है, है ना। तो वास, जो वार्षिक तापमान है वो बहुत कम होता है। यहाँ जो वर्षा शुरू होती है जून से चालू होकर नवंबर तक सामान्य तौर पे होती है और रेगुलर वर्षा होने की वजह से यहाँ सदाबहार वन जो है विकसित हो चुके हैं। तो एक तिहाई वनों से क्षेत्र ढका हुआ ये क्षेत्र है, एक तिहाई वनों से ये क्षेत्र ढका हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मालाबार तट में सर्वाधिक कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? मालाबार तट में सर्वाधिक कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? तो वो है नारियल के वृक्ष। नारियल के वृक्ष यहाँ पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं। और जब और बात करें तो साल, रबड़, एबोनी, सिनकोना, सागवान, रोजवुड आदि के वृक्ष भी यहाँ पाए जाते हैं। यह उन्नत कृषि क्षेत्र है क्योंकि यहाँ पे पानी की कोई कमी नहीं है, उपजाऊ भूमि है, उपजाऊ जो कांप और दोमट मिट्टी के क्षेत्र है यहाँ बहुत अच्छी फसलें उगाई जा सकती हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मसालों की कृषि कार्य किस क्षेत्र में किया जाता है? मसालों का कृषि कार्य किस क्षेत्र में सर्वाधिक किया जाता है? तो ये कहाँ किया जाता है? मालाबार तट के मैदानी क्षेत्रों में। यहाँ पे क्या है, देखिए मैदानी भागों में यहाँ पे कृषि जो होती है, काली मिर्च है, लौंग है, इलायची है और अन्य बहुत सारे मसालों की यहाँ कृषि की जाती है। और यहाँ मैदानी भागों में नारियल, सुपारी और काजू भी बहुत मात्रा में पैदा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पश्चिमी घाट के पहाड़ी क्षेत्रों में किसके उद्यान विकसित किए जाते हैं? पश्चिमी घाट के पहाड़ी क्षेत्रों में किसके उद्यान विकसित किए जाते हैं? तो देखिए जब पहाड़ी क्षेत्रों की बात है तो आपको जलवायु को समझना होगा। यहाँ पे पानी बहुत मात्रा में आ रहा है, ठीक है, पहाड़ी क्षेत्र भी है क्योंकि तटीय क्षेत्र के जो पूर्वी भाग है वो कैसे हैं, पहाड़ी क्षेत्र हैं। तो ऐसे क्षेत्रों की स्थिति में क्या होगा, हम क्या उगाएंगे, चाय, कॉफी और रबड़ जैसी जो जो फसलें हैं उनका उत्पादन करते हैं। तो आपको इसकी स्थिति से ही पता लग रहा है यहाँ पे कौन कौन सी फसलें उगाई जा सकती हैं, चाय, कॉफी और रबड़ की खेती यहाँ पर सामान्य तौर पर की जाती है। मछली पकड़ना भी यहाँ का मुख्य व्यवसाय है क्योंकि समुद्र बिल्कुल पास में आता है। यहाँ नदियों का बहाव बहुत तेज होता है सामान्य तौर पे, तो यहाँ पे जल विद्युत उत्पादन और सिंचाई के लिए बांध भी काफी मात्रा में बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के तटीय क्षेत्रों में मुख्यतः कौन से खनिज आदि पाए जाते हैं? भारत के तटीय क्षेत्रों में मुख्यतः कौन से खनिज आदि यहाँ पाए जाते हैं? तो कौन से पाए जाते हैं? यहाँ पर जो है आणविक खनिज ज्यादातर पाए जाते हैं, मोनोजाइट, जिरकन, थोरियम आदि पाए जाते हैं। और भीतरी भागों में देखें तो चीनी मिट्टी, चूना पत्थर और गार्गेट, गार्नेट और ग्रेफाइट वगैरह पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मालाबार तट में मुख्य बंदरगाह कौन से हैं? मालाबार तट में मुख्य बंदरगाह कौन से हैं? तो कौन से तट कौन से हैं? कोझिकोड है, कोच्चि हो गया, अलेप्पी और तिरुवनंतपुरम। ये क्या है? मालाबार तट के मुख्य बंदरगाह क्षेत्र हैं। तो आपको इसी के साथ ये इसका लास्ट क्वेश्चन था और इस चैप्टर का भी लास्ट क्वेश्चन था। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।